आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
आगरा_कैंट रेलवे स्टेशन से आरपीएफ और जीआरपी ने एक गांजा तस्कर गिरफ्तार किया है। गांजा तस्कर के पास से 10 किलो से अधिक गांजा बरामद किया गया है। विशाखापट्टनम से ये गांजा लाया गया था।
आगरा_कैंट रेलवे स्टेशन से जीआरपी और आरपीएफ ने गांजा तस्कर को गिरफ्तार किया है। जिस समय आरपीएफ और जीआरपी सूचना पर चेकिंग कर रही थी, उसी दौरान रवि राजे हाथ लग गया। रवि राजे मध्य प्रदेश के ग्वालियर का रहने वाला है। रवि राजे के पास से 10 किलो से अधिक गांजा बरामद किया गया है। ऐसा बताया गया है कि रवि राजे विशाखापट्टनम से गांजा लेकर आया था। गांजा ठिकाने पहुंचता उससे पहले आरपीएफ और जीआरपी ने दबोच लिया।
ये हमारे पुलिस अधीक्षक महोदय आगरा के आदेशानुसार चेकिंग सघन अभियान चल रहा है रेलवे का। इसमें एक व्यक्ति रवि राजे आज सुबह हमारे जीआरपी और आरपीएफ के संयुक्त टीम द्वारा प्लेटफार्म नंबर एक बटा छः पे इसको देखा गया और इससे ये भागने लगा तो इसको गिरफ्तार किया गया। इसके पास से 10 किलो 500 ग्राम गांजा प्राप्त हुआ है। यह विशाखापट्टनम से अपने आप को आना बता रहा है और यही इसने किसी को देना था और अभी इसको गिरफ्तार कर लिया गया है और इसमें अब ज़्यादा पूछताछ की जा रही है। आगे जैसे भी जो भी जानकारी होगी आपको बता दी जाएगी।
पिछले कुछ समय में ट्रेनों के माध्यम से गांजा तस्करी के बड़े खेल का पर्दाफाश हुआ है। लगातार ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जिसमें गांजा तस्कर पकड़े जा रहे हैं। आमतौर पर गांजा विशाखापट्टनम से लाई जाती है और दिल्ली के अड्डे पर पहुंचानी होती है। हवाई जहाज के माध्यम से शातिरों को विशाखापट्टनम पहुंचाया जाता है और विशाखापट्टनम से गांजा लेकर शातिर तस्कर ट्रेन के माध्यम से ठिकाने पर पहुंचाते हैं। जिस पैमाने पर मामले पकड़ में आ रहे हैं उससे साफ हो जाता है कि बड़े पैमाने पर ट्रेनों के माध्यम से गांजा तस्करी का गोरख धंधा चल रहा है। रवि राजे नाम के तस्कर को आगरा_कैंट रेलवे स्टेशन से आरपीएफ और जीआरपी ने गिरफ्तार किया है। रवि राजे के पास से भारी मात्रा में गांजा भी बरामद किया गया है। लेकिन सवाल यह है कि जिस तरीके से लगातार आरपीएफ और जीआरपी आगरा_कैंट रेलवे स्टेशन से गांजा तस्करों को पकड़ रही है, गांजा बरामद कर रही है, उससे इतना साफ हो जाता है कि बड़े पैमाने पर ट्रेनों के माध्यम से तस्कर गांजा तस्करी के खेल में लगे हुए हैं। पूरे नेटवर्क की शुरुआत विशाखापट्टनम से होती है। अब सवाल ये भी उठता है कि विशाखापट्टनम पुलिस या विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन की पुलिस क्या कर रही है, किस तरीके से ये लोग गांजा लेकर ट्रेन के अंदर सवार हो जाते हैं। विराम विशाखापट्टनम पर लगाना होगा, तभी गांजा तस्करी का ये बड़ा कारोबार रोक सकेगा। अपने साथी अखिलेश दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.